Hi everyone, hope you're doing well. Today's video is gonna be a little different video. Obviously, title और thumbnail देखकर आपको समझ गया होगा कि today's video is part of our famous YouTuber free strategy series where we test strategies provided by our favorite YouTubers and backtest those strategies and calculate the real win rate. But आज के स्ट्रेटजी में कुछ अलग है क्योंकि इस स्ट्रेटजी में आपको चार्ट यूज़ ही नहीं करना है। इनफैक्ट अगर मैं ये जिनकी स्ट्रैटेजी है उनके वर्ड कोट करूँ तो स्ट्रैटेजी चार्ट्स पे नहीं प्रोबेबिलिटी पे बेस्ड है और परफेक्टली काम करती है। हम्म, लास्ट टाइम ऐसा जिन्होंने क्लेम किया था <coughs> अस्मिता पटेल, उनका रिजल्ट्स तो काफ़ी अमेजिंग था। सो देखते हैं ये वाला कैसे काम करता है। So today's video we will see another strategy. Credit for the strategy goes to Mister Neeraj Joshi who has a YouTube channel with over 2 million subscribers. आप उनका चैनल देख सकते हो स्क्रीन पे। हमारे भी चैनल पे बहुत जल्दी 15K होने वाले हैं। सो, अगर आप में से कोई है जिसने अब तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है और हमारा कंटेंट भी अच्छा लग रहा है तो भाई कर दो यार सब्सक्राइब, और कितना बोलो यार तुमको। So today we are going to back test another famous strategy which is BTST option trading strategy from Neeraj Joshi. Screen पे आपको ये वीडियो दिख रहा होगा। और हाँ, ये हमारे चैनल पे पहली स्ट्रैटेजी होगी जो हम प्रॉपर ऑप्शन में ही टेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि ये स्ट्रैटेजी का स्ट्रक्चर ही वैसा है। ये स्ट्रैटेजी वो और उनके टीम ने ही मिलके बनाया है और बैक टेस्ट करके भी आपको रिजल्ट दिखाया है वीडियो में।
मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं?
<laughs> देखते हैं इसको भी और रिजल्ट कैसा है वो भी। उन्होंने अपने वीडियो में इसे banknifty में टेस्ट किया है, सो हम भी इसको banknifty के ऑप्शंस में ही टेस्ट करेंगे। और हाँ, एज ऑलवेज जैसे हर स्ट्रैटेजी होती है इसमें भी कुछ एलिमेंट है जो सब्जेक्टिव है, हम उसे ऑब्जेक्टिफाई करेंगे और रिजल्ट देखेंगे। तो इंट्रो के बाद हम स्ट्रैटेजी पे चलते हैं, जहां हम BTST option trading strategy from Neeraj Joshi को टोटल 100 टाइम्स टेस्ट करेंगे इन banknifty और चेक करेंगे कि कैसे काम करता है। So hi everyone, this is Praneet from Trader Insight. Let's start the video. सबसे पहले हम ट्रेडिंग व्यू ओपन करेंगे और banknifty प्लॉट करेंगे। सिंपली यहाँ पर ऊपर क्लिक करो, banknifty सर्च करो तो आपको मिल जाएगा। अब टाइम फ्रेम को हम वन डे कर देंगे। हो गया सेटअप रेडी। अरे भाई रुको, समझो मेरी बात। मानता हूँ मैंने पहले ही बोला कि आपको इस स्ट्रैटेजी में चार्ट्स देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, बट वो पार्शियली सच था।
अब स्ट्रैटेजी कैसा है मैं वो समझाता हूँ, सुनो। सो BTST strategy यानी Buy today sell tomorrow वाली स्ट्रैटेजी में आपको मार्केट क्लोज होने से पहले यानी 3:15 से 3:30 के बीच में अपना ट्रेड लेना होता है, अपनी पोजीशन बनानी होती है और पूरी रात अपनी पोजीशन को होल्ड करना है, क्योंकि आप 3:30 के बाद तो उसको सेल नहीं कर सकते। अब पूरी रात इसे होल्ड करेंगे और अगले दिन जैसे ही मार्केट ओपन होगा यानी 9:15, तो हम 9:15 से 9:20 के बीच में अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर देंगे और प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ हम उसे बुक कर लेंगे। क्योंकि आपने देखा होगा मार्केट में जो बड़े बड़े मूव्स होते हैं ना, वो यूजुअली ओवरनाइट ही होता है, इसलिए वो ये स्ट्रैटेजी यूज़ कर रहे हैं। अब क्वेश्चन ये आता है, प्रणीत ये एक ऑप्शन स्ट्रैटेजी है राइट, तो अगर मेरे को 3:15 से 3:30 के बीच में पोजीशन लेना है तो मुझे कॉल बाय करना है या पुट बाय करना है? क्योंकि चार्ट्स देख के आप ये नहीं डिसाइड कर सकते कि अगले दिन मार्केट पॉजिटिव ओपन होगा कि नेगेटिव ओपन होगा। ऑब्वियसली आप स्पेक्यूलेट कर सकते हो, बट कैसा है ग्लोबल न्यूज़ क्या होगा, रातों रात क्या न्यूज़ आ जाए, ये कोई नहीं बता सकता। तो करे तो करे क्या? जनरली लोग ऐसे केस में एजिंग करते हैं, बट ये स्ट्रैटेजी वैसी नहीं है और नीरज जी के हिसाब से ये हेजिंग से भी बेटर है और सिंपल तरीका है। अभी आपको पता है कि वीक में आपको 5 ट्रेड्स मिलेंगे और अगर आप एक्सपायरी टू एक्सपायरी जाते हो तो भी आपको 5 ट्रेड्स ही रहते हैं। तो आपको क्या करना है कि आपके कैपिटल को 5 हिस्सों में डिवाइड करना है इक्वली, और हर ट्रेड में मैक्स एक पार्ट जितना ही आपको रिस्क करना है। जैसे मैं बोलूँ मेरा कैपिटल 1 लाख का है तो एवरी ट्रेड पे मैं मैक्सिमम 20,000 का ही ट्रेड ले सकता हूँ। ये पार्ट तो ठीक है। हम्म, अब अपने ओरिजिनल क्वेश्चंस पे चलते हैं कि आपको सीई बाय करना चाहिए कि पी बाय करना चाहिए। ये एक्चुअली डिपेंड करता है कि आजकल मार्केट का ओवरऑल डायरेक्शन क्या है। अगर मार्केट बुलिश है और कुछ टाइम से पॉजिटिव में ही ओपन हो रहा है तो आपको कॉल बाय कर लेना चाहिए, और अगर कुछ टाइम से मार्केट नेगेटिव है और नेगेटिव ही ओपन हो रहा है तो आपको पुट बाय करना चाहिए। बट हाँ, एक चीज़ याद रखना, अगर आपने एक दिन पुट बाय कर लिया तो पांचों के पांचों दिन आप पुट ही बाय करोगे, और अगर एक दिन आपने कॉल बाय कर लिया तो पांचों के पांचों दिन आपको कॉल ही बाय करना है। ओके, ये पार्ट सिंपल। ऑब्वियसली आपको दो क्वेश्चन आया रहेगा जो सब्जेक्टिव भी है। अब इस जैसे ये देखिए, ये दो चीज़ सब्जेक्टिव है, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। फर्स्ट थिंग, सीई और पी कुछ टाइम से मार्केट पॉजिटिव ओपन हो रहा है कि नेगेटिव ओपन हो रहा है, वो कैसे डिसाइड करोगे? और सेकंड चीज़ स्ट्राइक प्राइस। हम सिंपली इसे ऑब्जेक्टिव करने के लिए क्या करेंगे, let's say ये एग्जाम्पल है जो उन्होंने अपने वीडियो में भी दिखाया है, 28 अक्टूबर से 3 नवंबर वाला जो पीरियड है हम उसके लिए डिसाइड करेंगे कि सीई बाय करना है कि पी बाय करना है। ओके, इसमें हम क्या करेंगे, 28 के कैंडल को पहले मार्क करेंगे और फिर इससे 8 कैंडल पीछे जो भी कैंडल रहेगा उसको मार्क करेंगे। अब क्या करेंगे, ये 28 और 27 के बीच का जो पीरियड है ना उसे इग्नोर करेंगे, क्योंकि एक्चुअल मार्केट में आपका 27 का डे क्लोज नहीं हुआ रहेगा तो आपको नहीं बता सकते आप। सो रिमेनिंग 7 दिन में हम चेक करेंगे कि मार्केट अपने प्रीवियस दिन के प्राइस से ऊपर ओपन हुआ है कि नीचे ओपन हुआ है। जैसे यहाँ आप देखोगे, यहाँ फर्स्ट वाला ऊपर ओपन हुआ है और इसके अगला वाला भी ऊपर ओपन हुआ है, इसके बाद वाला नीचे ओपन हुआ है और फिर इसके बाद कंटिन्यूस चार दिन तक मार्केट ऊपर साइड ही ओपन हुआ है। सो banknifty में सात में से छः दिन पॉजिटिव ओपन हुआ है और सिर्फ एक दिन नेगेटिव ओपन हुआ है। सो हम ये आगे का पीरियड जो है 28 से 3, इसके बीच में हम सिर्फ सी बाई करेंगे। अब स्ट्राइक प्राइस कैसे सिलेक्ट करेंगे? उन्होंने तो बोल दिया कि आपको सूटेबल स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करना है, बट कौन सा ये नहीं बताया। तो हम इस केस में क्या करेंगे, इसके वीकली चार्ट पे जाएंगे। जैसे आप स्क्रीन पे देख सकते हो, यहाँ पर हमारा पीरियड जो है ये 28 वाला, तो इससे जो एक वीक पहला है जी जो कैंडल, इसका हम क्लोज प्राइस देखेंगे कितना है। अभी यहाँ पर आप देखोगे कि क्लोज प्राइस 40780 के आसपास है, तो हम क्या करेंगे, स्ट्राइक प्राइस 40800 कंसीडर करेंगे। होप ये आपको क्लियर है 2 पॉइंट। अब सवाल है प्रणीत, इसको हम खुद से बैक टेस्ट कैसे करें, ऑप्शन का प्राइस कहाँ से लाएंगे हम? डोंट वरी, आपका भाई है इधर। सिंपली आपको ये एनएसई के वेबसाइट पे जाना है, आपको इधर सब ऑप्शन का ईओडी मिल जाएगा, लिंक इसका मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। यहाँ पर जाएंगे और सबसे पहले इंस्ट्रूमेंट में इंडेक्स ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे, फिर सिंबल में banknifty सिलेक्ट करेंगे और ईयर 2022। अब एक्सपायरी ये एग्जांपल में आप देखोगे तो 3 नवंबर का था, तो इसके लिए हम यहाँ पर 3 नवंबर सिलेक्ट करेंगे एक्सपायरी। अभी टाइप हमने डिसाइड किया कि हम यहाँ पर हम कॉल बाय करेंगे, सो हम इधर टाइप में सी सिलेक्ट करेंगे। स्ट्राइक प्राइस जैसे हमने पहले बोला 40800 सिलेक्ट करेंगे और पीरियड इधर है ना थर्सडे टू थर्सडे, सो जैसे हमारा जो थर्सडे का एक्सपायरी है 3 नवंबर है, सो इसके लिए क्या करेंगे हम 27 अक्टूबर जो थर्सडे है वहाँ से डेटा लेंगे 3 नवंबर तक का। अभी इसके बाद सिंपली गेट डेटा पे क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे। यहाँ आपको ऐसा पूरी कुंडली मिल जाएगी। इसमें से अभी क्लोज प्राइस को हम एंट्री प्राइस मानेंगे और जो ओपन प्राइस है अगले दिन का उसको हम एग्जिट प्राइस मानेंगे। जैसे ये 27 का एग्जाम्पल है, देखिए 27 को आपने एंट्री लिया, राइट। सो इधर क्लोज प्राइस था 794.95, सो इसको हम अपना एंट्री प्राइस मानेंगे। फिर अगले दिन जैसे ही मार्केट ओपन हुआ विच इज़ अराउंड 818.75 पे, सो हमारे लिए उस दिन प्रॉफिट हुआ। आई होप ये एग्जाम्पल आपको क्लियर है, आपको स्क्रीन पे उस वीक का पूरा दिख जाएगा कि कैसा परफॉर्मेंस है। अनफॉर्चुनेटली हमें ये वीक में लॉस हुआ है, कोई बात नहीं, loss is a part of a game.
आगे बढ़ने से पहले I would like to give shout out to Chart Prime who are today's video sponsor. जिनको नहीं पता, Chart Prime is a custom indicator service. ये बाकी सब इंडिकेटर सर्विस जैसे आपको सिर्फ बाई या सेल के टिप्स देने वाले सर्विसेज नहीं है। इनका गोल उन ट्रेडर पे फोकस्ड है जो अपने ट्रेडिंग करियर के मामले में सीरियस है और इनके टूल को एडिशनल कंफर्मेशन की तरह अपने एनालिसिस में यूज करते हैं। ये आपको टोटल पाँच इंडिकेटर प्रोवाइड करते हैं जिसमें more than twenty different confluence point होते हैं जो आप अपने एनालिसिस में यूज कर सकते हो। अगर आप एक प्राइस एक्शन ट्रेडर हो तो आपको पता होगा कि मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस या फिर टॉप डाउन अप्रोच कितना इंपॉर्टेंट होता है। जो बिगनर्स है उनके लिए सिंपल मैं बोलता हूँ, let's assume कि आप एक इंट्राडे कर रहे हो तो मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस में क्या होता है कि पहले आप डेली टाइम फ्रेम ओपन करते हो, फिर यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल मार्क करते हो, इसके बाद आप वन आवर टाइम फ्रेम पे जाते हो, वहां पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क करते हो और फिर जाके आप अपना फिफ्टीन मिनट्स या फिर फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम का चार्ट खोलते हो और वहां पर अपना सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क करते हो। तो अभी आपको इतने सारे लेवल्स मिल गए, आप वही लेवल्स के हिसाब से ट्रेड करते हो। जनरली प्राइस अपने हायर टाइम फ्रेम के सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ज्यादा रिस्पेक्ट करता है। अभी ये सब प्रोसेस के सिमिलरली एक उनका एक इंडिकेटर है, smart money concept bundle indicator करके। ये ऑटोमेटिकली आपको मल्टी टाइम फ्रेम लेवल्स के सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस स्क्रीन पे दिखा देता है और ये उसके बाजू में लिख भी देता है कि ये कौन से टाइम फ्रेम का सपोर्ट या रेजिस्टेंस है और उसको रेटिंग भी देता है कि ये सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल कितना इंपॉर्टेंट है। आप इसके सेटिंग्स में जाओगे तो आपको और बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे। ऐसे इनके पास और छह अलग इंडिकेटर्स है। Obviously this is not for everyone और मैं आपको गारंटी भी नहीं दे सकता हूँ कि आपको ये हमेशा पैसा बना के देगा, बट इतना तो हम भी जानते हैं कि हम ट्रेडर्स हैं और हम प्रोबेबिलिटी पे खेलते हैं। So I would advise to take their one month subscription and try out the product yourself. और जितना एक्सपेरिमेंटेशन या बैक टेस्टिंग करना है कर लो, सही लगता है तो ही कंटिन्यू करो, नहीं तो मत करो, कौन फोर्स करता है। और डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक रहेगा, जहाँ मेरा लिंक यूज़ करोगे तो आपको फोर्टी परसेंट तक उनका प्रोडक्ट ऑफ मिल जाएगा। So if you find it interesting then make sure to check them out. चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। ये वाला देखिए, ये ट्वेंटी थ्री सितंबर का एग्जाम्पल है। इसमें हमें ट्वेंटी थ्री का कैंडल मार्क करना है और इसके आठ कैंडल पीछे ये जो थर्टीन वाला है उसको मार्क करेंगे। इधर आप देखोगे सात दिन में से सिर्फ दो दिन ही पॉजिटिव ओपन हुआ है और बाकी के पाँच दिन मार्केट नेगेटिव है। तो हम पीई सिलेक्ट करेंगे। अब इस केस में एक्सपायरी जो है वो ट्वेंटी नाइन सितंबर का है और स्ट्राइक प्राइस अपने को क्या सिलेक्ट करना है, इसको सिंपली हम वीकली टाइम फ्रेम पे जाएंगे और यहाँ पर आप देखोगे कि एक वीक पहले इसका जो प्राइस था वो फोर जीरो सेवन नाइन जीरो के आसपास है। सो स्ट्राइक प्राइस हम फोर जीरो एट डबल जीरो ही सिलेक्ट करेंगे और वो वेबसाइट पे जाएंगे और डेटा निकालेंगे। तो आप ये वेबसाइट पे जाके डेटा निकालोगे तो आपको ये सब मिल जाएगा। अभी इस एग्जाम्पल को भी हम ऐसा प्लॉट करेंगे, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आपको ये वीक में प्रॉफिट हुआ। ऐसे ही हम इसको हंड्रेड टाइम्स टेस्ट करेंगे। इसके लिए मैंने स्पेशली एक अलग एक्सेल शीट बनाया था ये इसको बैक टेस्ट करने के लिए। I hope ये स्ट्रेटेजी क्लियर है। एक्सप्लेनेशन थोड़ा लंबा हो गया क्योंकि रेगुलर बैक टेस्टिंग नहीं है और बहुत मेहनत गया है भाई इस स्ट्रेटेजी में, तो make sure to like this video. अगर आपको कोई और डाउट है तो आप उनका वीडियो देख सकते हो या फिर आप डिस्क्रिप्शन में क्वेश्चन पूछो, मैं उसका जवाब दे दूंगा। तो इस स्ट्रेटेजी को हम टोटल हंड्रेड टाइम्स टेस्ट करेंगे और इसका असली विन रेट चेक करेंगे। I let you know the full result after the test. चलिए रिजल्ट देखते हैं।
So the test are over. जैसे आप देख सकते हो total number of trade was 100, उसमें से 52 are win and 48 was loss. So win rate हुआ 52%। Total gain in an account was 4.08% और max drawdown is minus 8.18%। Continuous win in a row is 4 and continuous lose in a row is 5. Total duration of the test was 5.26 month. So जैसे आप देख सकते हो strategy is technically profitable, 4.08% gain in 5.26 month. इसका आप मैक्स ड्रॉडाउन देखोगे तो माइनस एट पॉइंट एटीन परसेंट है, which itself is not bad for a index strategy, but इसको आप इसके गेन से कंपेयर करोगे ना तो कम है वो, which I usually don't like. और सोचिए 4.08% विदाउट ब्रोकरेज है इसका गेन। अगर हम ब्रोकरेज को कंसिडर करेंगे तो ये एक लॉस मेकिंग स्ट्रेटेजी बन जाएगी। अभी एक चीज़ इसमें ध्यान देने जैसा है कि मैंने इधर है ना सब लॉट साइज को 25 रखा है, और ऑप्शन के केस में आपको पता है कि आपको कभी एक ऑप्शन है ना, जैसे आप इधर देख सकते हो 196.55 रुपीज़ में मिला, तो आप देख सकते हो कि वो आपको वही सेम ऑप्शन आपको 855.2 रुपीज़ में भी मिला है, which is like 4000 rupees versus 21,000 rupees. ऐसा ट्रेड करना प्रॉपर रिस्क मैनेज करना नहीं होता है। अगर हम ये देखेंगे ना कि हमारा मैक्स या मिनिमम कैपिटल पर ट्रेड क्या हुआ है, तो इधर मैंने साइड से निकाला है। सो जैसे आप देख सकते हो हमारा max capital per trade was like 74,530 rupees और मिनिमम आप देखोगे इज 600। अब उन्होंने ही बोला है कि आपको आपका कैपिटल को 5 हिस्सों में इक्वली डिवाइड करना है, इसलिए हमने 74530 को 5 से मल्टीप्लाई किया है और इधर कैपिटल डाला है और उसी के बेस पे ही पूरा कैलकुलेशन किया है। और ये 74,000 और 600 का डिफरेंस इज वेरी ह्यूज। ऐसा आप डिफरेंट डिफरेंट रखोगे ना तो आपको वैल्यूज बराबर नहीं होगा एक्चुअल लाइव मार्केट कंपैरिजन में। सो अब क्या करेंगे, अब रिस्क मैनेज करने के लिए आपके पास दो मेथड है। फर्स्ट कि हर एग्जाम्पल के लिए आप अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करो। आप जैसे आप फर्स्ट एग्जाम्पल देख सकते हो 35,100 स्ट्राइक प्राइस पे आपको 15 जुलाई को है ना 196.55 में एंट्री मिला। सो अगले दिन आप ऐसा स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करोगे जो 195 रुपीज़ के आसपास हो। या फिर आप सेकंड मेथड क्या कर सकते हो कि ये लॉट साइज को एडजस्ट करो। ऑब्वियसली हम थोड़ा लॉट साइज वाला ऑप्शन करेंगे भाई, इसमें इतना मेहनत चल गया है हमारा, अब वो भी अब बोलोगे तो बाद में कर लेंगे। इधर हमने क्या किया है, थोड़ा फॉर्मूला यूज़ करके एक्सेल में हमने लॉट साइज कैलकुलेट किया जिससे हमारा मैक्सिमम कैपिटल और मिनिमम कैपिटल थोड़ा आसपास आए। तो रिजल्ट आपके सामने है। इधर हमारा max capital per trade is same, that is 74,530 rupees, but minimum capital used 600 से सीधा 37,700 पे पहुंच गया, which is far better than 600। अब रिजल्ट्स आपको दिख रहा होगा सामने, बाकी सब चीज़ें तो सेम है, बट टोटल गेन और मैक्स ड्रॉडाउन चेंज हुआ है। Gain in account is now 16.2% and max drawdown is minus 21.56%.
सो रिजल्ट आपके सामने है। अब आप में से कोई उनके फ़ैन हो सकता है जो ये बोलोगे कि भाई नीरज सर ने तो इसको सात वीक बैक टेस्टिंग करके दिखाया और उसमें से पाँच वीक में प्रॉफिट हुआ था और दो वीक में ही सिर्फ लॉस हुआ है, तो आपका रिजल्ट ऐसा अलग क्यों है? आपके स्क्रीन पे मैं दो एग्जाम्पल रखता हूँ और उनका भी सामने रखता हूँ। ये थ्री नवंबर का एक्सपायरी है और ये एट नवंबर का एक्सपायरी है, राइट? आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे। अब देखोगे तो उनके एग्जाम्पल में आप देखोगे ना कि उन्होंने लिखा है कि आपको ये दो वीक में प्रॉफिट हुआ है, बट एक्चुअली में आप चेक करने जाओगे तो ये दो हफ्ते में आपको लॉस हुआ है। और मैंने जस्ट क्रॉस चेक करने के लिए बाकी सब भी चेक किया, बाकी सबका डेटा एग्जैक्ट मेरे से कंपेयर कर रहा है, एग्जैक्ट वन इस टू वन ही आ रहा है अगर मैंने उनका प्राइस ही डाल रहा हूँ तो। बट ये दोनों एग्जाम्पल गलत है उनके उसमें। सो, अगर ऐसा हिसाब लगाओगे तो सात में से चार दिन आपको लॉस हुआ है उनके एग्जाम्पल में और सिर्फ तीन दिन ही प्रॉफिट हुआ है। और हाँ, एक और चीज़, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि उन्होंने ये जानबूझ के गलत दिखाया है, हो सकता है उनसे मिस्टेक हुआ हो, I understand that, but result जो है मैं आपको बता रहा हूँ। यूजुअली जब भी कोई ऐसा स्ट्रेटेजी शेयर करता है जो ये बोलता है कि आपको चार्ट देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो मैं उसे वो देखना बंद ही कर देता हूँ। आपका रिक्वेस्ट था और इनका सब्सक्राइबर काउंट भी हाई था, तो मैंने सोचा क्या पता ये जेन्युइन चीज़ें दिखाते हो अपने चैनल पे, बट अनफॉर्चुनेटली मेरी गट फीलिंग सही निकली। इसलिए जैसे मैं आपको सीधा बोलता हूँ, मेरी बात या किसी की भी बात को आपको ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना है और हर स्ट्रैटेजी को पहले खुद टेस्ट करना है और फिर डिसाइड करने की स्ट्रैटेजी कैसे काम करता है। So I add the strategy in the Google sheet, link in the description, and this takes the nineteenth position in the list. You can check the list and review or rewatch any specific strategy you like. So guys, if you like the video, please support us by subscribing to the channel and hitting the bell notification, and do like the video and share the video.
And make sure to check Chart Prime from below description. Uh, मेरा कोड यूज़ करके आपको उनके प्रोडक्ट में 40% तक डिस्काउंट में मिल जाएगा।
और अगर आप हमको सपोर्ट करना चाहते हो तो UPI ID आपके स्क्रीन पे होगा। और अगर आपको डीमैट अकाउंट ओपन करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में ज़ीरोधा का लिंक डाल दूंगा, हमसे अकाउंट ओपन करके आप चैनल की थोड़ी हेल्प कर सकते हो। और अगर आपको हमारी रेगुलर Backtesting sheet चाहिए तो उसे मैंने हमारे चैनल पे ऑलरेडी शेयर किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। प्लीज़ कमेंट में आपकी फीडबैक दीजिए और कौन सी स्ट्रेटेजी आप चाहते हैं कि हम बैक टेस्ट करें अपने फ्यूचर वीडियोज़ में, ये भी बताना। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट देख सकते हो और दूसरी स्ट्रेटेजीज के वीडियोज़ भी देख सकते हो। All the social media links will be in the description. Please follow us and show your support. More awesome contents are on the way. So see you next time.